नमस्कार, मैं मनोज मनु, आप देख रहे हैं India News. पांच चरण का मतदान पूरा हो चुका है, एनडीए ने अपने दावे और विपक्ष के अपने वादे, लेकिन 2024 के चुनाव की धुरी है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री मोदी ने कैसे 400 पार का टारगेट सेट किया और पांच चरणों में इसके कितने करीब पहुंच गई है बीजेपी, इसे लेकर तमाम अटकलें लगाई जा रही हैं। पांच चरणों में कैसे बदले मुद्दे और कैसे विपक्ष के हर चक्रव्यूह को प्रधानमंत्री मोदी ने भेदा। आपके मन में जो भी सवाल है उन सभी का जवाब आज खुद प्रधानमंत्री मोदी देंगे। आईटीवी नेटवर्क पर प्रधानमंत्री मोदी का अब तक का सबसे बड़ा और सॉलिड इंटरव्यू आज रात 9 बजे।
अब उनके मैनिफेस्टो में कहा गया है कि अब ठेके में भी आरक्षण होगा, कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम में। मतलब कहीं ब्रिज बन रहा है तो ब्रिज किस आधार पर आज दिया जाता है? जो कंपनी लेना चाहती है उसमें रिसोर्सफुल है कि नहीं, एक्सपीरियंस है कि नहीं, कैपेबिलिटी है कि नहीं है, वे इस काम को समय पर करने की उनकी क्षमता है कि नहीं है, इन सबको देख करके उसको टेंडर मिलता है, तब जाके वो। अब कहते हैं उसमें भी हम माइनॉरिटी को आरक्षण देंगे, मुसलमान को आरक्षण देंगे। ये सारी घटनाओं को एक साथ जोड़ करके देखें तो जब ये कहते हैं हम इनहेरिटेंस टैक्स लगाएंगे, मतलब जो भी संपत्ति लेगी तो संपत्ति पर अधिकार किसका होगा? जो मनमोहन सिंह जी कहा था उनका होगा। अगर ये सीधा सीधा पूरा कैनवास पर रखो तो इसका लॉजिक यही निकलता है। ये देश कैसे स्वीकार करेगा?
आपने तो देखा वो छोटा हिस्सा है, लेकिन रात 9 बजे आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बेहद खास इंटरव्यू India News पर देखेंगे। पांच चरणों के चुनाव के बाद प्रधानमंत्री मोदी का ये इंटरव्यू कई मायनों में बेहद अहम है। प्रधानमंत्री मोदी ने खुलकर कई मुद्दों पर बात की है। उन्होंने बताया कि कैसे कांग्रेस ने राम मंदिर पर अड़ंगा लगाने का काम किया। सेकुलरिज्म का नकाब पहनकर मजहबी राजनीति करने वालों पर भी प्रधानमंत्री मोदी ने सीधी चोट की है। प्रधानमंत्री ने गरीबी हटाने की अपनी योजनाओं पर भी बात की है और खुद का रोड मैप भी बताया है। ये सारी बातें आज रात 9 बजे आईटीवी नेटवर्क के एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में आप देखेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपका परिचय उन तीन लोगों से करवाता हूं जिन्होंने ये खास इंटरव्यू लिया है। हमारे साथ न्यूज एक्स के editor in chief Rishabh Gulati, India news के editor in chief Rana Yashwant और the Sunday guardian की ऐश्वर्या शर्मा जी मौजूद हैं, जिन्होंने देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बात की है। वो सभी हमारे साथ हैं। हम उनसे समझेंगे और जानेंगे कि जब ये साक्षात्कार हो रहा था, जब ये इंटरव्यू हो रहा था, तो किन-किन मुद्दों पर बात हुई और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जिनके बारे में ये कहा जाता है कि उनके दिन की शुरुआत होती है और दिन का अंतिम पहर जब ढलता है तो उनके चेहरे पर ना कोई शिकन होती है, ना कोई थकावट होती है, और लगता है कि अभी भी कुछ काम बाकी है और उस काम को करने के लिए वो व्याकुल होते हैं। सबसे पहले ऐश्वर्या जी हमारे साथ मौजूद हैं। मैं उनसे ये जानना चाहूंगा, समझने की कोशिश करूंगा कि जब वो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ मौजूद रहीं तो कैसा लगा उस पल जब सुबह छह बजे उठे थे और शाम दिन खत्म हो गया था, और उनकी एनर्जी, उनकी ऊर्जा और उनके चेहरे के भाव कैसे थे?
अम, हमें ये आ, आ, पता था कि वो सुबह पुरी में रोड शो कर रहे हैं और उनका रोड शो सात साढ़े सात बजे शुरू हो गया था। सो, सुबह सात बजे से और हमारा इंटरव्यू बारह घंटे बाद था आठ बजे शाम को, तो उतनी एनर्जी इतने घंटों के लिए कॉन्स्टेंटली रखना ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्टर था। दूसरा फैक्टर ये भी था कि उनकी जो वहाँ पर माहौल था, पार्टी ऑफिस के बाहर जो माहौल था और जो वहाँ पर शहर में चहल पहल थी, हम लोग कई एरियाज़ में भी गए और हमारे जो संपादक हैं वो आपको बताएंगे कि लोगों का अलग-अलग वर्जन भी था एक। सो आपको ये समझना होगा कि बहुत ही ज़्यादा प्राइम मिनिस्टर एक पेशेंट व्यक्ति हैं और उनका जो स्केड्यूल है उसके बाद भी वो बहुत ही ज़्यादा पेशेंट रहते हैं।
अब जी।
सर जी, मैं एक सवाल मनोज, मैं ऐश्वर्या से पूछना चाहता हूँ, चूँकि ऋषभ भी हैं और हम तीनों वहाँ थे जब इंटरव्यू का दौर शुरू हुआ और आपने रोज़गार पर सवाल पूछा, और ये एक बड़ा बुनियादी सवाल है, विपक्ष उठाता रहता है। रोज़गार को लेकर के उन्होंने जिस तरीके से डेटा दिया और प्रधानमंत्री का पूरा जो अप्रोच रहा, मैं चाहता हूँ कि वो कितना कन्विंसिंग रहा आपके लिए और आपके सवाल का जवाब कैसे मिला, अगर आप ये दर्शकों से शेयर करें।
उन्होंने बहुत ही शांतिपूर्वक इस बात का सवाल आ, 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 का जवाब दिया, क्योंकि उनके, मेरे को जो समझ आया, उनके पास क्लैरिटी है कि उनको अपने तीसरे कार्यकाल में क्या करना है, कैसे मोर जॉब क्रिएशन करना है। वो जॉब क्रिएशन और लोन से लोगों को एम्पावर करने के लिए, चाहे लेडीज़ हों या आदमी हों, वो कैसे अपना बिजनेस सेटअप करें, लोगों को इनकरेज कर, करना चाहते हैं अपना बिजनेस सेटअप करें, सरकार आपके साथ है, वो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस पैदा करना चा, चाहते हैं कि सरकार आपका हर कदम पर साथ देगी और आपको एक जॉब क्रिएटर जो बहुत एक बहुत ही रिस्पेक्टेबल और बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट पोजीशन है, वो इस देश के हर युवा को उस पोजीशन पे ले जाना चाहते हैं।
जी, ऋषभ गुलाटी हमारे साथ मौजूद हैं।
ऋषभ।
इंडी गठबंधन एक नैरेटिव सेट कर रहा है और वो कहीं ना कहीं नैरेटिव सेकुलरिज्म का है। इस पर भी देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी प्रतिक्रिया दी, क्या थी?
मनोज जी, ये प्रतिक्रिया जो आप सुनने वाले हैं, this conversation जो आप सुनने वाले हैं इस इंटरव्यू में, ये इसका सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है।
प्रधानमंत्री ये नहीं कह रहे हैं इस इंटरव्यू में कि देखिए वो सेकुलरिज्म का मुद्दा उठाते हैं लेकिन करते हैं अपीजमेंट, ये तो हम सुन चुके हैं पहले। प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कि वो सेकुलरिज्म का निकाब पहनकर घोर सांप्रदायिकता करते हैं, घोर कम्युनलिज्म करते हैं। 75 साल से कम्युनलिज्म चल रही है। फिर सवाल आप पूछेंगे कि कम्युनिज्म चल रही है तो किसके खिलाफ चल रही है? और यही चर्चा का हमारा इंटरव्यू के बाद विषय होगा कि अगर ऐसा है कि कम्युनलिज्म किया जा रहा है, हिंदुओं के अगेंस्ट किया जा रहा है, क्या इसका यही कारण है कि राम मंदिर इंडिपेंडेंस के बाद बना, बन नहीं पाया? क्या इसका यही कारण है कि हाल ही तक, कुछ दशक पहले तक P Chidambaram Hindu terror, saffron terror की बात कर रहे थे? क्या ये कम्युनलिज्म नहीं था? ये जब हम सवाल करते हैं, I think Rana ji ने सवाल लिया था, इसका जवाब बड़ा इंटरेस्टिंग है।
ऋषभ, ये, ये हम चाहते हैं कि प्रधानमंत्री ने जो बात कही थी, एक छोटा सा टुकड़ा है, आप पहले सुन लीजिए इसको।
मैं उन कम्युनल पॉलिटिकल पार्टीज के लिए बोल रहा हूं जिन्होंने सेकुलरिज्म का नकाब पहन करके घोर सांप्रदायिकता की है, घोर सांप्रदायिकता की है। और इन लोगों में तीन चीजें कॉमन नजर आती मुझे। एक, ये घोर सांप्रदायिक है, ये लोग घोर जातिवादी हैं, ये लोग घोर परिवारवादी हैं। ये तीन चीजें इतनी भरी पड़ी है इनके अंदर, तो इसमें से बाहर नहीं निकल सकते।
ऐश्वर्या जी, क्योंकि हम तीनों वहाँ थे, एक कमरे में हमारा सेटअप लगा हुआ था, प्रधानमंत्री को आना था, ऋषभ बहुत देर से खड़े थे, लेकिन प्रधानमंत्री के आने के बाद जो माहौल आपने महसूस किया उसको आप कैसे, कैसे रख, रखना चाहती हैं?
आई थिंक प्रधानमंत्री जी uh, ने uh, uh, बहुत ही हमारे uh, तरफ uh, वो पेशेंट थे। उन्होंने हमारे से uh, बात करके हमें कंफर्टेबल uh, uh, किया कि uh, हम uh, अगर हमें कोई uh, एक uh, एक वो मोमेंट होती है, प्रधानमंत्री uh, देश के प्रधानमंत्री जी का आप इंटरव्यू कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि आप थोड़े uh, बहुत नर्वस हो जाते हैं, तो वो हमें uh, uh, इस बात पे वो हमें पेशेंटली उन्होंने हमें सेटल डाउन किया और जब हम सब सेटल डाउन हो गए तभी इंटरव्यू स्टार्ट किया, तो वो जल्दी में नहीं थे।
ऋषभ,
बिल्कुल, और जो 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 प्रधानमंत्री का इंटरव्यू लेने वाले जो कैमरामैन थे उनमें से एक कैमरामैन भी मुझे बता रहा था कि जब हमने कहा कि आपका फोरहेड चमक रहा है उसे ठीक कर लीजिए, तो बड़े मुस्कुराते हुए हंसते हुए उन्होंने कहा कि सारे कैमरामैन की यही परेशानी है, सबसे पहले उनका ध्यान फोरहेड की तरफ जाता है।
नहीं, एक और अच्छी बात बताता हूँ। मेरे टीम में उन्होंने कहा कि सबके साथ फ़ोटो ले लेते हैं, तो दो लोग बाहर थे तो उनको बुलवाया गया।
तो एक हमारे कैमरा पर्सन थे, तो उन्होंने कहा कि मेरी फ़ोटो तो हुई नहीं, तो उन्होंने कहा अरे अरे आओ आओ आप, आप आओ। तो फिर उनको बुला करके उन्होंने फ़ोटो
हाँ, दो लोग बाहर थे, एसपीजी के थ्रू उनको वापस बुल-, बुलवाया गया।
बुलवाया।
राणा जी आपने पूरी खबर नहीं सुनाई, ठीक है, शायद मनोज को पता नहीं है। अब ऑफकोर्स राणा जी ये चा-, ये चैनल के एडिटर हैं, बट क्या-क्या लगता है इंटरव्यू लेने के लिए, वो राणा जी से खबर सुनिए। अ, करीबन दो किलोमीटर तो राणा जी भागे हैं, अ, कली में, ठीक है। अ, अब लग रहा है स्टूडियो में एसी में सब ठीक है, बट गर्मी में भागे हैं कल।
ये कभी-कभी पत्रकारों के साथ ऐसा हो जाता है। ऐश्वर्या जी ने मुझसे कहा कि मेरे साथ ही चले चलिए, तो मैं कहा कि नहीं मैं आता हूँ। और वो जो मैं आता हूँ है वो इतना भारी पड़ गया कि मैं जब लैंड करता पटना में, ठीक पीठ पीछे पीएम लैंड कर रहे थे। मैं जब एयरपोर्ट के पास बाहर आया तो देखा कि मेरी गाड़ी तो पार्कड है लेकिन वो हिल नहीं सकती है क्योंकि वो पूरा इलाका सील्ड था। तो फिर हमें कहा गया कि आप पैदल चलिए जहाँ तक ट्रैफिक खाली होता है। तो मैं उसके बाद ढाई किलोमीटर चल के आया, जहाँ लोग खड़े थे। एक अच्छी बात बताता हूँ आप लोगों को कि भीड़ लगी हुई थी और लोगों को घर जाना था, लेकिन उनके भीतर उत्सुकता इस बात की थी कि मोदी जी यहाँ से जाएंगे तो देखना है। आप जब शाम को घर लौट रहे होते हैं तो आपको लगता है जितनी जल्दी घर लौट जाए अच्छा है यार, जल्दी घर जाना है। लेकिन आप देखिए कि एक लगाव जो है नरेंद्र मोदी के साथ कि लोग वहाँ पेशेंटली वेट कर रहे थे। उसी भीड़ में मैंने एक बाइक वाले को कहा कि भैया मुझे बीजेपी ऑफिस जाना है, और मुझे उसे तर-बतर देखा, मैं हाल बेहाल था। तो उन्होंने कहा क्या है, मैंने कहा पीएम का इंटरव्यू है। तो उनका अच्छा, मुझे देखा उन्होंने और बिठा लिया। बाइक पे मैं बैठा उनके, और वो फिर ले गए, और चाणक्य होटल का फ्लाईओवर है वहाँ तक, उसके बाद सवा किलोमीटर के आसपास ये रास्ता होता है, यहाँ फिर ब्लॉक था। और सिक्योरिटी फोर्सेस जो थी उन्होंने कहा कि नहीं यहाँ से तो आप बाइक लेके जा ही नहीं सकते हैं। फिर वहाँ से उतर करके डेढ़ घंटे डेढ़ किलोमीटर जो है मैं पैदल भागता हुआ बीजेपी ऑफिस पहुँचा। जब पहुँचा तो ऐश्वर्या जी ने कहा कि अच्छा मैं कह रही थी कि आप चलिए, तो आप नहीं आए।
लेकिन इंटरव्यू लेने के लिए आपने कितनी मेहनत करनी और कितना पसीना बहाया।
तो बहुत बहुत बड़ी तस्वीर, हाँ लेकिन
लेकिन ऋषभ साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं, 2014, 2019 और 2024 के लिए देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मुद्दों के जरिए, विपक्ष को संभालने के जरिए, कार्यकर्ताओं को लगाने के जरिए और अपनी पार्टी का एक नैरेटिव सेट करने के लिए क्या-क्या करना पड़ा होगा, सोचिए आप।
देखिए मनोज जी, अ, इस दौरान जब हम ये प्रधानमंत्री Narendra Modi, not candidate Narendra Modi in 2013, not chief minister Narendra Modi, ये अब आपको हमें लगता है कि किसी डिफरेंट लेवल पड़ाव, किसी और ऑर्बिट पे ऑपरेट कर रहे हैं। लेकिन शुरुआत तो आपको पता है कहाँ से हुई थी और क्या-क्या करना पड़ा था। कुछ गारंटीड नहीं था, अ, कि कहाँ से कहाँ पहुँच जाएंगे। तो ये जो उन्होंने करा है, करीबन राजनीति में तो बहुत टाइम हो गया, लेकिन, अ, एडमिनिस्ट्रेशन में 25-30 साल हुए हैं, जो करा है आप सोचिए, अ, मनोज जी, आप, आप भी न्यूज़ चैनल चलाते हैं, हम भी यहाँ पर नेटवर्क में काम करते हैं। अ, इतने लॉजिस्टिक्स ऑर्गेनाइज करना, अ, ही आसान नहीं होता। तो इमेजिन देश भर में अगर प्रधानमंत्री अपनी पार्टी के साथ रोज रोज पाँच पाँच छः छः रैलियां कर रहे हैं, इतना एक्यूरेटली कर रहे हैं कि शेड्यूल करीबन टाइम पे लग रहा है कि भी गर्मी में कोई वेट ना करे, ये it's an administrative feat which is which is not a joke.
जी।
Schedule miss नहीं करते हैं।
गरीब
और एक और बात मनोज मैं कहना चाहूँगा, ऐश्वर्या जी मुझसे शेयर कर रही थी, पेशेंटली सुनते हैं आपको।
जी।
आप समझिए कि ऐश्वर्या जी और हम लोग बैठे हुए तो हमने कहा कि अब वो पुरी में थे और इतनी गर्मी में उड़ीसा में रैलियां थी, फिर वहाँ से पटना आना, फिर सुशील मोदी पार्टी के बड़े नेता उनके घर पर जाना और फिर वहाँ से पार्टी दफ्तर आना। पार्टी दफ्तर में जितने लोग जमा थे बिहार से, उनके साथ वो चल चल के बात कर रहे थे। मैं ऐश्वर्या से कह रहा था कि हाथ में पॉकेट में हाथ डाल करके और हाथ में माइक लेकर के और सबसे बात कर रहे थे। एक कार्यकर्ता के कंधे पे हाथ रखा और फिर उनको कहा कि ऐसे होना चाहिए, मैं प्रधानमंत्री हूँ ज़रूर, लेकिन अभी मैं आपके बीच में कार्यकर्ता के तौर पे हूँ। मेरा जो अपना अनुभव है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि चुनाव में आप लोगों को कैसे काम करना चाहिए। और फिर वहाँ से निकल करके इंटरव्यू के लिए आए। ऐश्वर्या जी, अब चूंकि वो दिन भर की भागम भाग थी और आप बहुत नज़दीक से इस पर मतलब ध्यान भी दे रही थी कि देखिए आएंगे तो पता नहीं, लेकिन जब वो आए, आपने इंटरव्यू जब शुरू किया किया आपने, जैसे आपने नौजवानों का सवाल उठाया और नौजवानों का सवाल आपने रखा और फिर उन्होंने जवाब देना शुरू किया कि रोजगार क्या और नौजवान क्या। पहले मैं चाहता हूं कि वो जो पूरा आपका पहले से एक था परेशानी, चिंता की थक गए होंगे और देर हो रही है इंटरव्यू के लिए, फिर इंटरव्यू कैसे होगा, जो आप कहती हैं कि पेशेंटली सुनते हैं और जवाब बिल्कुल देते हैं, मैं चाहता हूं कि उस पूरे सिलसिले को आप रखिए।
हमने सोचा कि वो कई घंटे बाद राणा जी वो वो टायर्ड होंगे, थक गए होंगे, और वो वो बिल्कुल भी नहीं थके थे। आ, वो आ, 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 वो बिल्कुल रेडी थे, गेट अप थे इंटरव्यू के लिए, और काफ़ी उन्होंने बहुत ही शांति पूर्वक बैठकर हमें समय दिया। और वो देश के प्रधानमंत्री हैं, सैकड़ों रैलियां कर रहे हैं, डे टू डे उनकी प्लानिंग चलती है, उसके बीच में बैठ के शांतिपूर्वक एक इंटरव्यू देना भी और हर एक सवाल का जवाब देना भी एक बहुत ही बड़े ची, चीज़ है, और वो हर सवाल का जवाब दे, देते हैं। आपने वो कार्यकर्ता की बा, बात की, मैंने नोटिस किया और मैं ये ऑब्जर्व कर रही हूँ क्योंकि मैं हिस्टोरियन हूँ और मैं किताबें लिखती हूँ कि वो हर इलेक्शन, चाहे वो स्टेट इलेक्शन हो और नेशनल इलेक्शन हो, जीतने के बाद वो बीजेपी के पार्टी ऑफिस जाते हैं, कार्यकर्ताओं से मिलते हैं, उनसे धन्यवाद प्रकट करते हैं।
हम्म।
वो कार्यकर्ताओं को बताते हैं पार्टी प्रबल है, पार्टी आपकी माता है और पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं वो पार्टी की नींव है, जिसके ऊपर पार्टी खड़ी है।
जी।
वो पार्टी की जो अहमियत है, अहमियत है वो बार-बार लोगों को इस तरीके से बताते हैं।
बताते हैं।
जो नए पार्टी वर्कर आते हैं वो जब प्रधानमंत्री को देख रहे हैं कि वो आ, आ, पार्टी को इतनी अहमियत दे रहे हैं, कार्यकर्ता को इतनी अहमियत दे रहे हैं, पीपल टू पीपल कनेक्ट इतने दे रहे हैं, तो जो नए आ, आ, उनकी पार्टी के जो नेता हैं वो इसी आ, आ, सबक से आगे बढ़ेंगे।
जी। जी।
मनोज,
और यही कारण है कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की वो कनेक्टिविटी है।
हम्म,
आपने कई सारे मुद्दों पर जिक्र किया, कई सारे मुद्दों पर चर्चा की। India News से जो खास बातचीत की है उसमें एक बड़ा मुद्दा गरीबी है। गरीबी को लेकर देश के प्रधानमंत्री ने क्या कहा वो भी सुनिए।
मेरा पहला काम है गरीब के घर का चूल्हा जलते रहना चाहिए। तो मैंने इस बात को शुरू किया। मैंने नेक्स्ट फाइव ईयर के लिए भी कहा, इसलिए कि जो गरीबी से बाहर निकलता है उसके जीवन में, जैसे आप अस्पताल से घर आए, इन्हें भी आपको अब ट्रीटमेंट हो चुकी है आपकी, लेकिन प्रिकॉशन जरूरी है। आपको बताता है डॉक्टर कि भाई घर जाते के बाद जरा इतना रेस्ट करना, ये मत खाना, वो मत खाना, ये संभालना। क्यों? बीमारी को तो एड्रेस किया है, क्योंकि कुछ भी अगर थोड़ा सा भी करोगे तो फिर से उस हालत में चले जाओगे। इसलिए गरीब जब गरीबी से बाहर निकलता है तब उसको सबसे ज़्यादा हैंड होल्डिंग की जरूरत होती है।
ये जवाब बहुत ज़बरदस्त था। ऋषभ का सवाल था। ऋषभ ने चूंकि इसके पहले प्रधानमंत्री कहा था कि हमारी सरकार ने 25 करोड़ लोगों को गरीबी रेखा से बाहर निकाला है, तो ऋषभ ने पूछा कि 25 करोड़ लोगों को बाहर निकाला तो 80 करोड़ लोगों को राशन दे रहे हैं। इस पर वो बोल रहे थे। ऋषभ, ये हैंड होल्डिंग मुझे लगता है बहुत इंपॉर्टेंट बात थी उनकी।
नहीं राणा, राणा जी, ये प्रैक्टिकलिटी की बात है। मैं ये जवाब, ये जवाब एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था।
हम्म,
जवाब था कि देखिए, जब पुराने ज़माने में गोदाउन में, और हमने देखा है चूहे खा रहे हैं, बारिश पड़ रही है, सारा अनाज सड़ रहा है, तो ये सवाल नहीं है कि भाई गरीबों को क्यों नहीं दे रहे हो सवाल। और यही सवाल सुप्रीम कोर्ट ने पिछली सरकार के साथ किया था और उन्होंने बोला कि, कि हम नहीं दे सकते, और मैंने बेसिकली वो कह रहे थे भी मैंने करके दिखा दिया, दे सकते हैं।
इसका जिक्र भी किया।
और गरीबी रेखा के उठने के बाद जैसे आप और पूरा वो जो एक्सप्लेन करते हैं कि देखिए अगर आप अस्पताल से वापस आए, ठीक है, तो डॉक्टर बोलेगा भी आप ठीक हो गए हो, लेकिन ऐसा खाना, ऐसा रहना, ज़्यादा कसरत मत करना। ये जो एक्सप्लेन करते हैं, that that way of explaining things through metaphor, simile, this of course उनका आर्ट है।
ऐश्वर्या जी, इस पूरे इंटरव्यू में जो टेकअवे आपके लिए रहा वो क्या रहा?
सबसे पहले तो मेरा टेक अवे है कि प्रधानमंत्री जी की जो एनर्जी है और जो उनका उनका जो फैक्ट्स पे जो पकड़ है, जो उनकी जानकारी है, जो उनका पर्सन टू पर्सन कनेक्ट है और जो उन्होंने अपने लिए बेंचमार्क सेट कर लिए हैं, वो उनके बेंचमार्क हैं जो उनको लगता है कि उनके जो वोटर हैं, मतदाता हैं, उनसे एक्सपेक्ट करते हैं, क्योंकि वो देश के प्रधानमंत्री है, उन पे बहुत जिम्मेवारी है। वो हर बारी वो बेंचमार्क रिवाइज करते हैं और उसको और ऊपर ले जाते हैं और उसको पूरा करने की पूरी कोशिश करते हैं।
पूरे पटना शहर में मनोज, मतलब जहां भी जा करके चाय के दुकान पे, ढाबे पे आप बात करेंगे तो वो नरेंद्र मोदी की बात करता हुआ इंसान दिखता है।
जी।
और लोगों के बीच में जिस तरीके से उन्होंने अपना कनेक्ट बनाया है वो मुझे लगता है कि इस हिंदुस्तान में बहुत कम हुआ होगा। और अभी दो बार प्रधानमंत्री रहने के बाद तीसरी बार सरकार के आने को लेकर जो उम्मीद उनकी है वो क्यों है? मुझे लगता है कि मैं ऐश्वर्या के पास फिर जाना चाहूँगा। जिस तरीके से उन्होंने कहा कि जो अब कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, जो टेंडर निकलेगा, ठेके होंगे, उन ठेकों में भी अब होता है कि नहीं आरक्षण दिया जाए किन लोगों को, जिन लोगों के बारे में मनमोहन सिंह पहले से कह चुके हैं। इन दोनों चीज़ों को कोरिलेट करके एक बड़े कैनवस पर रखने की बात कर रहे थे। ऐश्वर्या जी, मैं चाहता हूं कि इस बात को आप जरूर रखें।
अब प्रधानमंत्री जी बिना भेदभाव की जो राजनीति है, जो उन, उन, उनका जो प्लान है गवर्नेंस का, गवर्नेंस मॉडल है कि मेरी जो सारी स्कीम्स हैं और उसके जो फ़ायदा पहुँचे, उन्होंने बोला 100% सैचुरेशन, सबको फ़ायदा पहुँचे। विपक्ष सो, आ, सोचता है कि आ, हम ये इशू उठा लें सेकुलरिज्म का या हम जातिगत जनगणना का। या मैं यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट कहना चाहूँगी। प्राइम मिनिस्टर बात कर रहे हैं सोलर एनर्जी की, एनर्जी एनवायरनमेंट की, energy which is driven by needs of modern India. वो बात कर रहे हैं रोड्स डेवलपमेंट, जॉब क्रिएशन, और ऑपोजिशन क्या बात कर रहा है? जातिगत जनगणना, जो इक्वली इंपॉर्टेंट इशू है, बट वो क्या डिफाइनिंग इशू है इलेक्शन का?
हम्म,
तो आपको क्या लगता है मतदाता किसको चुनेंगे, जो डेवलपमेंट और गवर्नेंस की बात कर रहा है या जो आ, आ, ये जनगणना पे आ, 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 बात कर रहा है, किसको चूज करेगा? आपको क्या लगता है?
बिल्कुल सही, इसीलिए वो कह रहे थे कि इस बार का चुनाव हो पार्टियों का नहीं है, ये मतदाता का है, देश की जनता ने तय कर लिया है और चुनाव इस बार मतदाता लड़ रहा है। ऋषभ जैसे ही अपना इंटरव्यू शुरू कर रहे थे तो ऋषभ ने कहा कि आपसे विपक्ष को इतना प्रेम क्यों है? तो फिर उन्होंने क्या कहा, मैं ये सुनाता हूँ, बाइट सुन लीजिए, फिर मैं ऋषभ के पास आता हूँ।
इस चुनाव में भी मैं देख रहा हूं कि वो सिर्फ मीडिया स्पेस एक्वायर करने के लिए रोज नए-नए प्रयास कर रहे हैं, चाहे वीडियो निकालते हो या कुछ उटपटांग बयान करते हो या किसी के साथ कुछ नॉर्मली नहीं करते ऐसा व्यवहार करते हैं। तो ये सारी चीज़ें वो मीडिया में स्पेस एक्वायर करने के लिए कर रहे हैं। अब मोदी को गाली एक ऐसी चीज़ है कि उसमें बाकी कुछ हो या ना हो, पब्लिसिटी की गारंटी है। कोई छोटा सा भी नेता अगर मोदी को गाली देगा तो आधे घंटे एक घंटे के लिए तो टीवी में उसको जगह मिल जाएगी। तो हो सकता है कि मोदी उनके लिए सीढ़ी का काम करता हो।
विपक्ष बाकी नैरेटिव सेट करने की तो कोशिश कर ही रहा है, लेकिन इन सबके बीच राणा जी, आपने भी देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से कई सवाल पूछे।
प्रधानमंत्री का
उनमें एक सवाल 2024 का चुनाव जिसके इर्द गिर्द घूम रहा है, वो सवाल आपने राम मंदिर और इकबाल अंसारी को लेकर पूछा है, उस पर क्या जवाब रहा?
नहीं, मैं मैं मनोज, मैं ऋषभ के पास आना चाहता हूं, क्योंकि ऋषभ
हम एक दूसरे से सवाल कर लेते हैं।
मैं, मैं
लेट मी, लेट मी, बिकॉज एक खबर मैं बताना चाहता हूँ, ठीक है।
हाँ
देखिए, मैं मनोज जी और राणा जी के साथ, मेरी हिंदी इतनी सरल नहीं है, अंग्रेजी, अंग्रेजी पत्रकार हूँ मैं, तो इंट्रोडक्शन करने तरफ मैं तो बस ये कि सवाल याद रह जाए, ठीक है,
जी।
नहीं, मैं तो ऋषभ ये कहता कि चूंकि ओपनिंग, ओपनिंग बॉलर आप थे, आपने ये सवाल पूछा क्यों कि विपक्ष जो आपको बहुत प्रेम, प्रेम करता है।
फिर, फिर याद रह जाए पूछा क्या था, इतना, इतना, इतना हो गया। तो पूछने का, पूछने का लॉजिक एग्जैक्टली जो, जो जवाब से मिल गया। देखिए, because as an editor Rana ji आप जानते हैं, मनोज जी भी जानते हैं, वो चैनल चलाते हैं, कि देखिए जैसे टिप्पणियां होती हैं, हमें तो सोचना पड़ता है ना अभी टिप्पणियां को लगता है तो अभी खबर है, देखो कैसे बोला, बट ये फिर ऐसी तो गंदगी फैलती है, क्योंकि फिर कोई मीडिया एडवाइजर, कुछ पत्रकार लोग ही हैं हमारे लोग जो मीडिया एडवाइजर बन गए, जो बोलते हैं भी जैसे अल्पशब्द चीज़ें बोलो आपकी पब्लिसिटी होगी और आपका नाम बढ़ेगा। इनफेमी और फेमस में फर्क होता है।